Hello friends, welcome to Coding Tag. Coding Tag में आपका स्वागत है। मैं योगेश खन्ना आज आपको सिखाने वाला हूं कि आप अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं WHM के अंदर और आप मल्टीपल डोमेन्स को आप कैसे cPanel के राइट्स दे सकते हैं, कैसे आप उनको cPanel प्रोवाइड करा सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपके पास WHM का एक्सेस होना चाहिए, यानी कि आपने जहाँ से भी होस्टिंग बाय करी है वहाँ से आपने रीसेलर होस्टिंग बाय करी होगी, जिसके थ्रू आप मल्टीपल होस्टिंग सेल कर सकते हैं मल्टीपल कस्टमर्स को। तो सबसे पहले हम WHM में लॉगिन कर लेते हैं। जैसे ही हम WHM में लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने डैशबोर्ड पे आपको दिखाई दे रहा है manage your accounts. Manage your accounts में जाकर के आपको क्रिएट अ न्यू अकाउंट पे क्लिक करना है। क्रिएट अ न्यू अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको वो डोमेन की इंफॉर्मेशन मांग रहा है कि जिस डोमेन को आपको cPanel देना है, जिस डोमेन को आप FTP अकाउंट देना चाहते हैं। और एक बात और भी बता देता हूँ कि आप WHM के थ्रू, यानी कि आप अपने रीसेलर अकाउंट के थ्रू भी मल्टीपल रीसेलर्स भी बना सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आप सिंगल डोमेन होस्टिंग ही प्रोवाइड करा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर डोमेन नेम डालना है, जिस डोमेन को आपको cPanel account देना है। आपको यूजर नेम डालना है। ऑटोमेटिकली जैसे मैंने टैब पे क्लिक करा यूजर नेम डिफॉल्ट आ गया। Password आपको टाइप करना है यहाँ पर, और जैसे मैंने आपको अपनी वीडियोस में बताया था कि Password हमेशा Password जनरेटर के थ्रू आपको टाइप करना है सिक्योरिटी पर्पस के लिए, एंड यूज Password. अब यहाँ पर आपको कस्टमर की ईमेल आईडी डालनी है। आप यहाँ पर कस्टमर की ईमेल आईडी जो भी है वो डाल सकते हैं। चूज अ पैकेज, जैसे आपने लास्ट वीडियो में देखा कि आप मल्टीपल पैकेजेस बना सकते हैं, one G B, two G B, five G B, it's depend on the customer की कस्टमर की क्या रिक्वायरमेंट है। तो आपको बार बार वो पैकेज ना बनाना पड़े तो आप एक ही बार बनाकर अपने WHM में रख सकते हैं। या फिर आप किसी कस्टमर को कोई मैनुअली देना चाहते हैं, कोई कस्टम पैकेज देना चाहते हैं, तो आप सेलेक्ट ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो नीचे वही सारे फीचर्स आ जाएंगे जो ऑप्शंस, जो रिसोर्सेज आपको पैकेज क्रिएट करते हुए मैंने आपको दिखाए थे। और यहाँ से आप डिफॉल्ट अगर आपको वन जी बी स्पेस देना है तो आप वन जी बी वाला ये पैकेज जो है ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। पैकेज कैसे क्रिएट करना है वो मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में सिखाया था। तो जैसे मैंने सपोज चूज अ पैकेट में वन जी बी पैकेज मैंने सिलेक्ट कर लिया। cPanel थीम वगैरह इनको आप डिफॉल्ट रहने दीजिए। मेल राउटिंग सेटिंग्स को भी आप लोकल मेल एक्सचेंजर डिफॉल्ट रहने दीजिए। अगर आप इस कस्टमर को रीसेलर अकाउंट बनाना चाहते हैं, यानी कि आप चाहते हैं कि कस्टमर मल्टीपल, ये कस्टमर भी आगे और अपने कस्टमर्स को सी पैनल्स दे सके, डोमेन्स पे अकाउंट्स क्रिएट कर सके, तो आप उसको रीसेलर सेटिंग के राइट्स भी दे सकते हैं। डीएनएस सेटिंग्स को भी आप डिफॉल्ट रहने दीजिए, आप किसी भी चीज़ को ना छेड़ें। These are the default settings and create account.
अमेजिंग। तो यहाँ पर देख रहे हैं गाइस कि अकाउंट क्रिएट हो गया है। तो नीचे न्यू अकाउंट इंफॉर्मेशन आ रही है। ये इंफॉर्मेशन आप अपने कस्टमर के साथ शेयर कर सकते हैं। अब कस्टमर को क्या करना होगा, जो ये यहाँ पर नेम सर्वर्स हैं, जो आपके नेम सर्वर्स हैं, ये नेम सर्वर्स कस्टमर अपने डोमेन के नेम सर्वर्स में डालेगा। जैसे वो डोमेन के नेम सर्वर में डालेगा, उसका डोमेन और आपकी होस्टिंग आपस में कनेक्ट हो जाएंगी और वो वर्क करने लग जाएंगी। तो मैंने डिफॉल्ट ही ये नेम सर्वर्स अपने डोमेन नेम में डाले हुए हैं। तो मैं चेक करता हूँ कि क्या ये होस्टिंग वर्क कर रही है या नहीं कर रही। तो मैं यहाँ पर Yogesh Khanna dot com slash cPanel डालूंगा। वो मुझसे cPanel login ID password मांग रहा है। मैंने यहाँ से ये cPanel का यूज़र नेम लॉगिन करा और यहाँ पर पेस्ट कर दिया एंड मैंने ये password, अमेजिंग, बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो मैंने अभी WHM के थ्रू योगेश खन्ना को एक cPanel account create करके दिया, एक नई होस्टिंग क्रिएट करके दी है, वो सक्सेसफुली यहाँ पर वर्क कर गई है। सो that means कि जो हमने अभी अकाउंट क्रिएट किया है वो हमारा सक्सेसफुली क्रिएट हो गया। सो गाइज, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया तो please like this video and subscribe my YouTube channel. Thank you, bye bye, see you in next video.